आज मैं खुश हूं कि हम हमारे पहले यूहन्ना की स्टडी में हम वापस जा सकते हैं। पहला यूहन्ना हम देख रहे हैं, आज हम उसका छठा भाग देखने जा रहे हैं। छठा भाग, फर्स्ट जॉन सिक्स्थ पार्ट, जो कि हम दूसरे अध्याय से देखेंगे, सेकंड चैप्टर, चैप्टर एटीन।
बच्चों, यह अंतिम घड़ी है और जैसा तुमने सुना था कि मसीह विरोधी आने वाला है, वैसे ही अब अनेक मसीह विरोधी उठ खड़े हुए हैं। इसी से हम जानते हैं कि यह अंतिम घड़ी है। वे निकले तो हम ही में से हैं, परंतु वास्तव में हम में से नहीं थे, क्योंकि यदि वे हम में से होते तो हमारे साथ रहते, परंतु वे निकले निकल इसलिए गए कि यह प्रकट हो जाए कि वे हम सब में से नहीं हैं। परंतु तुम्हारा अभिषेक तो उस पवित्र से हुआ है और तुम सब जानते हो। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सत्य को नहीं जानते, वरन इसलिए कि तुम उसे जानते हो, क्योंकि कोई झूठ सत्य की ओर से नहीं। झूठा कौन है? केवल वह तो यीशु के यीशु मसीह के होने का इनकार करता है। यही मसीह विरोधी है, अर्थात जो पिता और पुत्र का इनकार करता है। जो पुत्र का इनकार करता है उसके पास पिता नहीं, जो पुत्र को मान लेता है उसके पास पिता भी है। जहां तक तुम्हारा संबंध है, तुमने तो आरंभ से सुना है, उसे अपने में बना रहने दो। जो कुछ तुमने आरंभ से सुना है, यदि वह तुम में बना रहे तो तुम भी पुत्र में और पिता में बने रहोगे। जो प्रतिज्ञा स्वयं उसने हमसे की है वह यह है, अर्थात अनंत जीवन। मैंने ये बातें तुम्हें उन लोगों के संबंध में लिखी हैं जो तुम्हें धोखा देने का यत्न कर रहे हैं। पर जहां तक तुम्हारा संबंध है, वह अभिषेक जो तुमने उससे प्राप्त किया है तुम में बना रहता है, और तुम्हें इस बात की आवश्यकता नहीं कि कोई तुम्हें सिखाए, परंतु जिस प्रकार उसका वह अभिषेक तुम्हें सब बातों के विषय में सिखाता है और सत्य है और झूठा नहीं है, और जैसे कि उसने तुम्हें सिखाया है तुम उसमें बने रहो।
अतः हे बच्चों, उसमें बने रहो, जिससे कि जब वह प्रकट हो तो हमें साहस हो और उसके आगमन पर हमें उसके सम्मुख लज्जित ना होना पड़े। यदि तुम जानते हो कि वह धर्मी है तो यह भी जानते हो कि प्रत्येक जो धार्मिकता पर आचरण करता है उससे उत्पन्न हुआ है।
आमीन, हालेलुया। तो जो यूहन्ना है, ये आप सबको पता है कि यूहन्ना प्रभु यीशु मसीह का चेला था। उसने प्रभु यीशु मसीह के साथ रहा है, वो प्रभु यीशु मसीह को उसने सुना है, प्रभु यीशु मसीह को उसने देखा है, प्रभु यीशु मसीह को उसने छुआ है। तो पहली बात, जो ये पत्री लिख रहा है कोई आपका और मेरे जैसा व्यक्ति नहीं है जिसे जो उस जमाने का नहीं है, ये उसी जमाने का आदमी है जो लिखने वाला है। क्या नाम है इसका? सब लोग बोले बहनों, क्या नाम है उसका? यूहन्ना उसका नाम है। प्रभु यीशु मसीह के साथ ये रहता था। इसने जो कुछ लिख रहा है, जो कुछ समझा रहा है, आंखों देखी बात बता रहा है। आंखों आंखों से देखने के बाद प्रभु यीशु मसीह के साथ रहता था वो। फिर उसने प्रभु यीशु के स्वर्ग स्वर्गारोहण के बाद उसने पवित्र आत्मा पाया, उसने पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गया और सारी बातों को वो समझ गया। उसका मन बाइबल के संदेश को समझ पाया और अब उसने प्रचार करना शुरू किया, दूसरों को बताना शुरू किया और अब वो एक पत्री लिख रहा है। और यूहन्ना जो इस पत्री को लिखता है वो बहुत सी बातें हमें बताना चाहता है। जो पहली बात है हमने जो देखा था वो ये वो ये चाहता है कि हमें यीशु मसीह पर विश्वास करना है ताकि हम उनके साथ और पिता परमेश्वर के साथ संगति कर सकें। अपनी पत्री को जब यूहन्ना शुरू करता है तो यूहन्ना शुरुआत में क्या कहता है? वो यही कहता है कि हमने प्रभु यीशु मसीह को देखा है, सुना है, छुआ है और हमारी संगति उसके साथ है। हम चाहते हैं कि तुम भी प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास कर लो ताकि जिस तरह हमारी संगति परमेश्वर के साथ है उसी प्रकार तुम्हारी संगति भी परमेश्वर के साथ हो सके। तो वो शुरुआत में तो यही बात बोलता है, जिस व्यक्ति को उद्धार चाहिए, जिसको अपने पापों की माफी चाहिए, जिसको जीवन में शांति चाहिए, जिसको अपने मरने के बाद जो स्वर्ग में प्रवेश करना चाहता है, जो इस जिंदगी में किसी मकसद के साथ जीना चाहता है, जो जीवन की भीड़ भाड़ में जो स्वर्गीय शांति के साथ जो जीना चाहता है, जो व्यक्ति अपनी आत्मा और अपने जीवन को लेकर के सीरियस है, उसे प्रभु यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करना जरूरी है। शुरुआत में वो यही कहता है, विश्वास कर लो प्रभु यीशु मसीह पर, केवल उसको दूर से मत देखो, केवल उसकी दूर से तारीफ मत करो, लेकिन आप उसके सामने नतमस्तक हो जाओ, अपना जीवन समर्पण कर दो, उसको अपने जीवन का प्रभु मान लो, वो तुम्हारी जिंदगियों का मालिक है। और वो कहता है, इस यीशु से जो कुछ मैंने सुना मैं तुमको बता रहा हूं, वो हकीकत में मारा गया, वो हकीकत में कब्र में से बाहर निकल के आ गया, वो हकीकत में स्वर्ग चला गया था और अब वो इस संसार में पवित्र आत्मा के द्वारा सब लोगों को अपनी तरफ खींच रहा है।
प्रभु यीशु ने मरने के बाद क्या कहा था? यह जरूरी है कि मनुष्य का पुत्र मारा मारा जाए, गाड़ा जाए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। उसके बाद यीशु ने क्या कहा था? कि सब जातियों के लोगों को वो अपनी ओर खींचेगा। इसलिए प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार दुनिया के हर व्यक्ति के लिए, हर धर्म के व्यक्ति के लिए, हर जाति, हर कौम के लोगों के लिए प्रभु यीशु मसीह का संदेश है। इसलिए जो पहली बात वो यूहन्ना हमें सिखाता है अपनी पत्री में, वो यही है कि तुम प्रभु यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करो। अब जो लोग कहेंगे कि हाँ हम प्रभु यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते हैं, फिर वो उनको ये कहता कि ठीक है, अगर तुम विश्वास करते हो तो मैं तुमको बताना चाहता हूं कि तुम किस प्रकार अपने आप को जांचोगे कि तुम सचमुच प्रभु पे विश्वास करते हो कि नहीं करते हो। केवल तुम चर्च आते हो ये इस बात का सबूत नहीं माना जाएगा कि तुम विश्वासी हो। केवल तुम अपने चर्च में अपना दशवांश डालते हो, इसी बात से तुम नहीं कह सकते कि तुम विश्वासी हो। यूहन्ना कहता है अगर तुम विश्वासी हो अपने आप को चेक करो। सब जोर से बोलो, अपने आप को चेक करो। तो अपने आप को चेक करने के लिए यूहन्ना बताता है कि अगर तुम विश्वास में हो, पहले वो कहता है विश्वास कर लो, पर वो कहता है अगर तुम विश्वास करते हो, अगर तुम अपने आप को मसीही कहते हो तो इन बातों पर अपने आप को चेक करो। जो मैं आपको बता रहा हूं ये अब तक हम सीख चुके हैं, इसलिए मैं बार बार वचन से आपको नहीं बता रहा, लेकिन अब तक यूहन्ना की पत्री में इन बातों को हम सीख चुके हैं। यीशु मसीह पर विश्वास करो। दूसरा वो कहता है यदि हम यीशु पर विश्वास करते हैं तो हम पवित्र जीवन जिएंगे और पाप नहीं करेंगे। आप नहीं कह सकते कि मैं प्रभु ने मेरे पाप क्षमा किए और वहीं पे रहो बस, उसने मेरे पाप क्षमा कर दिए, आगे भी पाप करता रहूंगा और वो क्षमा करता रहेगा। इनफैक्ट वो स्पष्ट रूप से दो के एक में कहता है मैं तुम्हें इसलिए लिख रहा हूं ताकि तुम पाप ना करो। तो पहला टेस्ट क्या है हमारे विश्वास में होने का? यूहन्ना के मुताबिक हमारा पहला टेस्ट क्या है? मेरे साथ पढ़ो सब लोग मिलके। यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो हम पवित्र जीवन जिएंगे और पाप नहीं करेंगे। अगली बात वो बताता है, यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो हम उनकी आज्ञाओं को भी मानेंगे। और कौन सी आज्ञा है? बहुत सारी आज्ञा हैं, पर कौन सी आज्ञा सबसे प्रमुख है? यीशु पर विश्वास करने के बाद कौन सी आज्ञा प्रमुख है? कौन सी आज्ञा उसने हमको दी है जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आज्ञा है? कौन सी आज्ञा है? यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो, सब जोर से पढ़ो, तो हम एक दूसरे से प्रेम करेंगे, क्योंकि प्रेम ही परमेश्वर की पहली और सबसे पुरानी आज्ञा है। यूहन्ना ये बात बता रहा है कि जो आज्ञा मैं तुमको दे रहा हूं यीशु के नाम से, वो आज्ञा कोई नई आज्ञा नहीं है, पुरानी आज्ञा है जो प्रारंभ से हमको मिली है। पहली आज्ञा खुदा पर विश्वास कर, खुदा पे खुदा से प्रेम कर। दूसरी आज्ञा जो उसके साथ जुड़ी हुई है वो कौन सी है? एक दूसरे से प्रेम कर, एक दूसरे से प्यार कर। और पांचवी बात जो हमने सीखी, अगर हम यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो हम संसार से प्रेम नहीं करेंगे। संसार की चीजों के सामने हम ललचाएंगे नहीं, संसार के तौर तरीकों से के अनुसार अपना जीवन हम नहीं जिएंगे, संसार की चीजों से हम प्रेम नहीं करें। कितने लोग मुझे ध्यान से सुन रहे हैं? ये वो टेस्ट है जो यूहन्ना हमको दे रहा है। अगर हम अपने आप को विश्वासी कहते हैं, इन बातों पर हमें अपने आप को चेक करना है। क्या हम पवित्र जीवन जीने के लिए समर्पित हैं? कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई ऐसा पाप है जो हम बार बार कर रहे हैं, मौज मस्ती के साथ कर रहे हैं, छुप छुप के कर रहे हैं? क्या हम पवित्र जीवन जीने के लिए समर्पित हैं? क्योंकि वचन कहता है कि जैसा मैं पवित्र हूं, प्रभु ने कहा, वैसे तुम भी पवित्र बनो। और अगर हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो क्या हम उसकी आज्ञाओं को मानने के लिए समर्पित हैं, तैयार हैं? क्या आपने को पता भी है उसकी आज्ञाएं क्या हैं? क्या हम वचन पढ़ते हैं आज्ञाओं को जानने के लिए? क्या हम पवित्र आत्मा की आवाज को सुनते हैं आज्ञाओं को जानने के लिए? और कभी कभी हम सोचते हैं कि सबसे बड़ी आज्ञा यही है, दुष्ट आत्माओं को निकाल, प्रचार कर और कलीसिया चला और दूसरों के घर में जाके तू प्रार्थना कर। और हम भूल जाते हैं कि सबसे बड़ी आज्ञा जो उसने हमें दी है वो प्रेम करने की है। अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम कर। अपने इस संदर्भ में जो जहां वो पत्री लिखता है, उसने कहा अपने कलीसिया के लोगों से, भाई बहनों से, मतलब कलीसिया के लोगों से प्रेम कर। कलीसिया के लोगों के साथ तू प्रेम और धीरज के साथ संयम रख उनके साथ और उनकी मदद कर, उन्हें अपने घर में बुला, उनकी पहुनाई कर, उन्हें क्षमा कर, उनकी मदद कर, उनके बोझों को अपने ऊपर उठा। इस तरह अलग अलग तरीकों से मैंने आपको प्रचार किया था किस प्रकार हम प्रेम कर सकते हैं। तो प्रेम हमारी सबसे बड़ी आज्ञा है और संसार की चीजों से प्रेम नहीं। संसार की बहुत लोग, बहुत मैंने बहुत से लोगों, मैं समझ सकता हूं कि ऐसा हम क्यों करते हैं, लेकिन बहुत बार हम सोचते हैं मेरा जीवन कामयाब नहीं जब तक मैं अपने गांव में एक प्लॉट ना ले लूं। हमारी सोच ऐसी होती है, जब तक हमने एक प्लॉट नहीं ले लिया, जब तक अपना घर नहीं बना लिया, तब तक हम विचलित रहते हैं, लगता कि हमने कुछ नहीं कमाया इस जिंदगी में। सोच के देखो कि जिन बच्चों के लिए तुम घर मकान बना रहे हो, वो बच्चे तुमसे पहले इस संसार से विदा ले सकते हैं। ये धरती का सब कुछ, आज के वचन का पहला वचन क्या है? अंतिम दिन है ये। हम अंतिम घड़ी में जी रहे हैं, लेकिन हम इस संसार की चीजों के लक्ष्य को, संसारिक चीजों को पाने के लिए हम बहुत विचलित रहते हैं। हमारी प्रार्थनाओं में भी वही रहता है। हमारी प्रार्थनाओं में संसारिक चीजों को पाने की सनक रहती है। खुदावंद कुछ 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 ना कुछ करे परमेश्वर। बहुत से लोग विश्वास में आकर चले गए, भटक गए। क्यों? क्योंकि संसारिक चीजों को पाने के लिए प्रभु के पास आए थे। लेकिन वचन तो स्पष्ट कहता है, संसार से प्रेम ना कर। तो जो लोग प्रभु में आए और संसारिक चीजों की कामना करते हुए आए, प्रभु की इच्छा नहीं थी और वो चीजें नहीं मिली, तो प्रभु को छोड़कर चले गए। आज आपको पूछना है, मैं आप लोगों को वचन से दोबारा मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूं, किन चीजों को सबसे बढ़कर चाहते हो? किन चीजों के पीछे सबसे ज्यादा आपकी लगन लगी है? किन चीजों के पीछे आप तड़पते हो? किन चीजों के पीछे भागते हो? प्रभु ने तो कहा है कि संसार से प्रेम मत करो। प्रभु ने तो यह भी कहा, वचन में लिखा है, संसार से प्रेम करना मतलब परमेश्वर से शत्रुता करना। पिछली बार भी मैंने इसी इस विषय पर यही प्रचार किया था। हमें दोनों चीजें नहीं मिल सकती, हम दोनों चीजों का आनंद और मजा नहीं उठा सकते। या तो हम उनका मजा उठाएं, जैसे वचन में लिखा है, संसार और जो कुछ संसार में है नष्ट होने वाला है। या तो हम उन चीजों के पीछे भाग जाएं, या फिर जैसा हमने वचन में पढ़ा था कि वो अनंत काल का राजा है, या तो हम उस संसार के पीछे जा सकते हैं। ये है असली विश्वासी, सचमुच का मसीही ये है। और आज जो बात हम सीखने जा रहे हैं, यदि हम यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो हम जीवन भर मसीही संगति नहीं छोड़ेंगे। हमारे दिल के, मेरे दिल के बहुत करीब है ये टॉपिक, जबकि इस कलीसिया को हमने अपने हाथों से पाला। हम जानते हैं पिछले छह सात साल में बहुत से लोग हैं जो मसीही संगति को छोड़ चुके हैं। अभी भी मेरे बैग में एक फाइल है, उस फाइल में एक कागज के ऊपर उन सारे लोगों का नाम लिखा हुआ है जो लोग कलीसिया छोड़ चुके हैं। परमेश्वर जानता है कि ऐसा क्यों हुआ और वो लोग जानते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। पर वचन जो हमें बात आज सिखा रहा है कि अगर आप सच्चे विश्वासी हो तो चाहे कुछ भी हो जाए, आप कभी भी मसीही संगति को, चर्च को नहीं छोड़ेंगे। सच्चे विश्वासी का ये एक चिन्ह है, वो कभी नहीं छोड़ेगा, वो हमेशा प्रभु के पीछे चलता रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और आज यूहन्ना अंतिम घड़ी के बारे में बताता है और जो मसीह विरोधी है उनके बारे में सिखाता है। सब लोग अपनी बाइबल में जाएं, पहला यूहन्ना दो का अठारह, पहला यूहन्ना दो का अठारह।
बच्चों, यह अंतिम घड़ी है।
वो कहता है बच्चों ये अंतिम घड़ी है। आपको मालूम बच्चों वो क्या कहता है? वो केवल संडे स्कूल के बच्चों को पत्री नहीं लिख रहा है, वो कलीसिया के लोगों को बच्चे कह रहा है। क्यों? क्योंकि बहुत बार कलीसिया के लोग बच्चों के समान हो जाते हैं अपनी बुद्धि में, अपनी समझ में, और वो परिपक्वता तक नहीं पहुंच पाते हैं।
मतलब यहां पर एक प्रकार की प्यार से डांट लगा रहा है, तुम बच्चों के समान हो, अभी अभी तक तुमको समझ में नहीं आया। इसके पहले उसने संसार से प्रेम मत करो वाली बात कह रहा है। कलीसिया में कुछ लोगों को वो पिता कहता है। ये पिता कौन है? जिनके बच्चे पैदा हो चुके हैं उनको पिता कहता है। ये पिता उनको कह रहा है जो विश्वास में परिपक्व हो चुके हैं। और कहीं कहीं पर जवान मतलब बढ़ रहे हैं प्रभु में, लेकिन कहीं कहीं पर बच्चे कहता है, हे बच्चों, बच्चों वाली बुद्धि रखते हो तुम, बार बार भटकने वाले लोग हो, बहुत जल्दी से हिलने वाले लोग हो, बहुत जल्दी से तुम अपने विश्वास में डगमगा जाते हो। लेकिन फिर भी प्रेम से वो कह रहा है बच्चों, हमें डांट रहा है लेकिन प्रेम से समझाना चाहता है। और क्या कहता है? बच्चों यह अंतिम घड़ी है। एक दूसरे के, आपके आसपास जो लोग बैठे हैं उनको देख के बोलो यह अंतिम घड़ी है। हम अंतिम दिनों में जी रहे हैं, लेकिन हम किसके पीछे पड़े हुए हैं? एक मेरा प्लॉट बन जाए, एक मेरा घर बन जाए, एक ये हो जाए, एक ये हो जाए। वचन क्या सिखा रहा है? हम किसमें जीते हैं? हम किसमें जी रहे हैं? अंतिम दिनों में जी रहे हैं। ये अंतिम दिन क्या है? संसार का, संसार खत्म होने वाला है। बोलो, संसार खत्म होने वाला है। लेकिन ये अंतिम दिन कब शुरू हुए? दो हज़ार में, सन दो हज़ार में शुरू हुए। अंतिम दिन शुरू कब हुए थे? उन्नीस सौ चौरासी में शुरू हुए थे, जब इंदिरा गांधी को मारा था तब बुरे दिन आए थे। हाँ, नरेंद्र मोदी क्या बोलता है? अच्छे दिन आने वाले हैं। बाइबल क्या बताती है? प्रार्थना करो क्योंकि दिन बुरे हैं। और ये अंतिम दिन है, हम अंतिम दिनों में जी रहे हैं। अंतिम दिन कब शुरू हुए थे? जब प्रभु यीशु मसीह इस संसार से उठा लिया गया और जब प्रभु यीशु मसीह का प्रचार शुरू हो गया। दो हज़ार उन्नीस साल हो गए, हम अंतिम दिनों में जी रहे हैं। यीशु मसीह किसी भी वक्त आ सकते हैं। अंतिम दिनों के बारे में यहां पे वो बताता है कि अंतिम घड़ी आ, आ चुकी है और जैसा तुमने सुना था कि मसीह विरोधी आने वाला है। देखो बाइबल में चार पांच जगह पर एक मसीह विरोधी के एक बड़ा महान आदमी है जो कि मसीह के विरोध में खुलकर बोलेगा, खुलकर काम करेगा, उसके बारे में लिखा हुआ है। और बहुत से लोग YouTube पर आप देख सकते हैं, हजारों ऐसी वीडियोस हैं जहां पर कौन है ये मसीह विरोधी आदमी, उसके बारे में बहुत कुछ चर्चा की गई है। और बहुत बहुत सारे लोग, मसाला होता है उसके अंदर, बड़ा मजा आता है देखने में कौन होगा। कुछ लोग बोलते हैं कि बराक ओबामा जो पहले का यू एस का राष्ट्रपति था, कुछ लोगों ने बोला वो है मसीह विरोधी। किसी ने बोला पोप जॉन पॉल मसीह विरोधी है। जब वो मर गए और दूसरा आ गए तो बोले पोप फ्रांसिस मसीह विरोधी है। और इस तरह सैकड़ों लोगों की लिस्ट बनी हुई है। लोग देखना चाहते हैं कौन है वो मसीह विरोधी। यूहन्ना इस पत्री में उस मसीह विरोधी की चर्चा नहीं करता, परंतु बहुत सारे मसीह विरोधियों की चर्चा करता है। किन की चर्चा करता है?
बहुत सारे मसीह विरोधियों की चर्चा करता है। यूहन्ना का उद्देश्य यहां पर वो एक जो मसीह विरोधी है उसके बारे में बताना नहीं, परंतु छोटे छोटे बहुत सारे मसीह विरोधी। बोलो छोटे छोटे, बोलो छोटे छोटे बहुत सारे मसीह विरोधी, मतलब यीशु के यीशु का विरोध करने वाले बहुत सारे अंतिम दिनों में आ खड़े हुए हैं। इसके बारे में डिटेल प्रचार मैं कभी और करूंगा, लेकिन उतना ही बोलूंगा जितना यूहन्ना इस विषय अपनी पत्री में बोलता है। दोबारा से पढ़ना शुरू करते हैं, सब लोग मेरे साथ साथ पढ़ेंगे, सब लोग पढ़ो। अठारह शुरू करेंगे, वन टू थ्री, सब पढ़ें। बच्चों, यह अंतिम घड़ी है और जैसा तुमने सुना था कि मसीह विरोधी आने वाला है, वैसे ही अब अनेक मसीह विरोधी आकर के खड़े हो गए हैं। इसी से हम जानते हैं कि ये अंतिम घड़ी है। प्रभु यीशु मसीह ने अंतिम दिनों के बारे में बहुत सारे हिंट बताए थे। जब ऐसा ऐसा होगा, आप घर जाके पढ़ सकते हैं, मत्ती पच्चीस और शायद छब्बीस में भी इसका वर्णन उल्लेख किया हुआ है। बहुत सारी निशानियां, बहुत सारे चिन्ह प्रभु यीशु मसीह ने दिए। यहां पर एक और चिन्ह है मसीह विरोधी का, वो ये है कि बहुत सारे, एक ही नहीं, बहुत सारे मसीह विरोधी खड़े हो जाएंगे। भाइयों बहनों याद रखना, पहला तीमुथियुस में भी लिखा हुआ है, प्रकाशित वाक्य में लिखा हुआ है, जब अंतिम के दिन आएंगे बहुतों का प्रेम जो प्रभु के लिए था वो ठंडा हो जाएगा। बहुत लोग प्रभु को छोड़ देंगे, बहुत लोग प्रभु का रास्ता छोड़ देंगे। ये अंतिम दिनों की एक निशानी है। और यहां पे कहता है बहुत से बहुत सारे मसीह विरोधी आकर के खड़े हो गए हैं। यहां से पता चलता है कि ये अंतिम घड़ी है। उन्नीस में उनके बारे में, जो लोग प्रभु में आके छोड़ दे उनके बारे में क्या लिखा है, उन्नीस में पढ़े, वे निकले तो हम में से ही थे, परंतु वास्तव में वो हम में से के नहीं थे, क्योंकि यदि वे हम में से के होते तो हमारे साथ रहते, परंतु वे निकल गए इसलिए कि वे प्रकट हो जाए कि वो हम सब के नहीं हैं। तो मसीह विरोधी कौन है, सामने देखें। Who is the who are the antichrists? जो वो महान बड़ा मसीह विरोधी है उसके बारे में नहीं, लेकिन जो बहुत सारे मसीह विरोधी हैं, जो मसीह के विरोध में बोलते हैं या खड़े होते हैं या मसीह के विरोध में एक्शन लेते हैं, मसीह के विरोध में अपना जीवन जीते हैं, कौन है ये लोग? ये लोग कोई देश का, किसी देश का राष्ट्रपति, किसी बड़ी कलीसिया का बहुत बड़ा मुखिया या किसी आतंकवादी संस्था का बहुत बड़ा मुखिया, ये वो नहीं है। कौन है ये मसीह विरोधी? ये वो हैं जो मसीह में आकर के, मसीही संगति में आकर के वापस चले जाते हैं।
जब आप मसीह की संगति में हैं, आपको क्या दर्जा मिला है? परमेश्वर के पुत्र और पुत्री कहलाने का दर्जा मिला है। हम जब संगति में हैं, बोलो मेरे पीछे बोलो, हम जब संगति में हैं तो हम मसीह के पुत्र हैं। लेकिन सोचो, अगर हम मसीह की संगति से बाहर हो गए, अगर हमने प्रभु की, सब लोग सुन रहे हैं कि नहीं, अगर हमने प्रभु की संगति को छोड़ दिया तो यह दर्जा हमको मिला है। कौन सा? मसीह विरोधी। हमेशा हम दूसरों पर उंगली करना बहुत अच्छे से जानते हैं। वो मसीह देखो वो कैसे कर रहा है, उसका जीवन देखो, उसके कर्म देखो, उसके शब्द देखो, उसका हाव भाव देखो, उसका स्वभाव देखो, देखो उसने चर्च में आना छोड़ दिया। लेकिन बहुत बार हम अपने आप को नहीं देखते हैं। अगर हमने प्रभु की संगति को छोड़ दिया, हम मसीह विरोधी कहलाएंगे। और मसीह की संगति को वही छोड़ेंगे जो सचमुच में कभी जुड़े ही नहीं थे। ऐसे लिखा है इसमें कि अगर वो हम में से निकले तो वो हमारे हमारे में से के थे ही नहीं, अगर होते तो टिके रहते। मसीह विरोधी कौन है? जो संगति में आकर के दोबारा चला जाता है। आगे बढ़ते रहें। परंतु तुम्हारा अभिषेक तो उस पवित्र से हुआ है और तुम सब जानते हो। मैंने तुम्हें इसलिए नहीं लिखा कि तुम सत्य को नहीं जानते, वरन इसलिए कि तुम उसे जानते हो, क्योंकि कोई झूठ सत्य की ओर से नहीं है। झूठा कौन है? केवल वो जो मसीह यीशु जो मसीह जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। कौन है झूठा? कौन है मसीह विरोधी? पहला हमने देखा जो मसीह में आकर फिर, सब पढ़ें सब पढ़ें, कौन है मसीह विरोधी? वे जो मसीह में आकर फिर वापस चले जाते हैं। दूसरा सामने देखें, कौन है मसीह विरोधी? वे जो यीशु को सच्चा प्रभु और बचाने वाला सच्चा मसीह नहीं मानते। अब सब मेरी तरफ ध्यान से देखें, जो मसीह शब्द है, जैसे मेरा नाम Joy Gill है, मेरा नाम क्या है? तो मेरा पहला नाम क्या है? जॉय। मेरा सरनेम क्या है? गिल। तो यीशु मसीह, यीशु का पहला नाम क्या है? उनका सरनेम क्या है? नहीं, यीशु मसीह का सरनेम जो है मसीह नहीं है। सब ध्यान से सुने, मसीह एक दर्जा है। मसीह क्या है? एक दर्जा है। मसीह का मतलब क्या है? वो चुना हुआ एक आदमी, वो चुना हुआ एक शख्स जिसके ऊपर पिता परमेश्वर ने अपना अभिषेक उंडेला है, जो पूरी दुनिया को बचा सके। हालेलुया। जब इसीलिए यहूदी लोग यीशु मसीह को मसीह कहने पर वो लोग बहुत ज्यादा परेशान क्यों होते थे? क्योंकि वो जानते थे मसीह कोई छोटी मोटी बात नहीं है, मसीह कहलाना एक दर्जा है, क्योंकि बाइबल के अनुसार केवल एक मसीह है।
बाइबल के अनुसार केवल एक मसीह है, और जो लोग प्रभु यीशु मसीह को बचाने वाला वो एक चुना हुआ मसीह का अर्थ क्या है? जिसके ऊपर प्रभु का अभिषेक है। मेरे बोलो, पीछे बोलो, मसीह का अर्थ क्या है? जिसके ऊपर प्रभु का अभिषेक है। वो एक शख्स जिसको पिता परमेश्वर ने चुन लिया और अपना अभिषेक उसके ऊपर उंडेल दिया ताकि ये एक शख्स पूरी दुनिया को बचा सके। लेकिन जो व्यक्ति इस संसार में, हमारे देश में, हमारे शहर में, आपके परिवार में, शायद इस कलीसिया में अगर कोई ऐसा है जो परमात्मा को तो मानता है, सच्चे प्रभु को, स्वर्ग में एक रहने वाला एक परमात्मा परम पिता परमेश्वर पर तो विश्वास करता है, परंतु यीशु पर विश्वास नहीं करता, तो हम उसकी तारीफ करके उसको छोड़ नहीं सकते। चलो यार, कम से कम ऊपर वाले का नाम तो ले रहा है ना, यीशु मसीह को नहीं मानता तो क्या हुआ, कम से कम परमेश्वर को तो मानता है। लेकिन जो परमेश्वर को मानता है, यीशु मसीह को नहीं मानता, वो क्या है? मसीह विरोधी है। अब समझ में आया? दोबारा से इस वचन को मैं आप चाहता हूं कि आप मेरे साथ पढ़ें, आपको समझ में आएगा। पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय बाईसवां पद, सब जोर से पढ़ें। झूठा कौन है? केवल वो जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है, यही मसीह विरोधी है। आप नहीं कह सकते मैं मैं चर्च नहीं आऊंगा, मैं संगति नहीं आऊंगा, मैं बाइबल स्टडी नहीं जाऊंगा, मैं यीशु के नाम पर विश्वास नहीं करूंगा। आप ऐसा नहीं कह सकते हो कि मैं यीशु पर विश्वास नहीं करूंगा, हां मैं परमात्मा पर विश्वास करूंगा। जो पिता के पुत्र का इनकार करता है वो पिता का इनकार करता है। इसीलिए यीशु ने कहा स्वर्ग जाने का एक ही रास्ता है, वो मैं हूं। जिस पिता को लोग मानते हैं, जिस परमात्मा को लोग मानते हैं, उसी परमात्मा ने इस यीशु को, अपने पुत्र को आकाश और पृथ्वी का सारा अधिकार दे रखा है। और जब दुनिया का न्याय होगा, अंतिम दिन चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं? जब अंतिम दिन चल रहे हैं, इसका मतलब दुनिया खत्म होने वाली कि नहीं होने वाली है? दुनिया किसके आने से खत्म हो जाएगी? परमेश्वर के आने से नहीं। किसके आने से दुनिया खत्म हो जाएगी? यीशु मसीह के आने से। जातियों का न्याय कौन करेगा? प्रभु यीशु मसीह न्याय करेगा। ये लोग तो, ये बात तो मुसलमान लोग भी मानते हैं कि यीशु मसीह के द्वारा दुनिया का न्याय होगा। इसलिए हम हमें इस बात को सोचना है, हम केवल प्रभु प्रभु, मालिक मालिक, परमात्मा परमात्मा, स्वर्ग में रहने वाला ईश्वर परमेश्वर, ऊपर वाला भगवान, ऐसा बोल के नहीं चलेगा। अगर हमें विश्वास, अगर हमें उद्धार चाहिए तो किसके ऊपर विश्वास करना पड़ेगा? किस पे विश्वास करना पड़ेगा? और जो पिता पर विश्वास भले करे लेकिन पुत्र पर विश्वास नहीं करता, वो कौन है?
वो मसीह विरोधी है। ऐसा नहीं हो सकता हम पिता को माने और यीशु मसीह को ना माने। बहुत सी ऐसी कलीसियाएं हैं, इसीलिए मैं आपको बार बार बोलता हूं सावधान रहने की जरूरत है। बहुत सी ऐसी कलीसियाएं हैं जो पिता को मानते हैं लेकिन यीशु को नहीं मानते। बहुत सी ऐसी कलीसियाएं हैं जो पिता को ऊंचा दर्जा देते हैं, यीशु को नीचे वाला दर्जा देते हैं कि ठीक है, है एक यीशु, क्योंकि इनकार तो कर नहीं सकते, वचन में लिखा हुआ है, तो मानते हैं यीशु मसीह को, लेकिन वो परमेश्वर के तुल्य है नहीं मानते। यीशु मसीह को केवल एक परमेश्वर से नीचे का कोई आदमी मानते हैं कि स्वर्ग में रहने वाला कोई है एक, लेकिन वो परमेश्वर नहीं है। साफ साफ मैं आपको बोल रहा हूं और आपको विश्वास करना है, यीशु मसीह परमेश्वर है। हालेलुया। क्या हमने सुना? यीशु मसीह परमेश्वर है। अगर आप किसी ऐसी कलीसिया में जा कभी गए या किसी कोई आपके घर में आ गया जो प्रभु यीशु मसीह को परमेश्वर का दर्जा नहीं देता है, उनका वचन कभी नहीं सुनना। क्योंकि अभी इसमें क्या लिखा है? बहुत सारे मसीह विरोधी अभी नहीं, दो हज़ार साल में नहीं आए, शुरू में आ गए थे। क्या लिखा था अभी हमने क्या पढ़ा था? बहुत सारे मसीह विरोधी उठ खड़े हुए हैं। कौन है मसीह विरोधी? जो यीशु मसीह को, जो यीशु को मसीह नहीं मानता, जो यीशु को बचाने वाला उद्धार करता नहीं मानता, जो यीशु को परमेश्वर का पुत्र नहीं मानता, जो यीशु को परमेश्वर के तुल्य और समान नहीं मानता, वो मसीह विरोधी है। कितनों को लग रहा है कि हमें कुछ सीखने को मिल रहा है? प्रभु का धन्यवाद हो। हालेलुया। जो पुत्र का इनकार करता है उसके पास पिता नहीं है। तेईस में पढ़ो सब लोग, तेईस में जाओ और सब लोग पढ़ें। जो पुत्र का इनकार करता है उसके पास पिता नहीं, जो पुत्र को मान लेता है उसके पास पिता भी है। How nice. हमने यीशु पर विश्वास कर लिया तो हमें कौन मिल गया? परमेश्वर मिल गया। हालेलुया। आगे पढ़ें। जहां तक तुम्हारा संबंध है, तुमने जो आरंभ से सुना है उसे अपने में बना रहने दो। ये वचन आपको सिखा रहा है। कितने लोग मेरी आवाज को सुन रहे हैं? वचन क्या बोल रहा है? तुमने जो सुना था वचन शुरू में, उसके अलावा किसी और वचन को नहीं सुनना। जो वचन तुमने सुन लिया उसमें बने रहो, टिके रहो, स्थिर रहो। यूहन्ना ने पहले Pravachan में क्या सिखाया था? मसीह पर विश्वास करो। आज यूहन्ना क्या सिखा रहा है? मसीह में बने रहो। यीशु मसीह ने अपने मरने से पहले यूहन्ना पंद्रह में, वहां पर भी यूहन्ना ही इन बातों को कवर कर रहा है। और यीशु मसीह ने क्या कहा था यूहन्ना पंद्रह में? मुझ में बने रहो।
कौन मसीह विरोधी है? कौन मसीह विरोधी है? खत्म करते हैं। कौन मसीह विरोधी है? वे जो मसीह में आकर फिर वापस चले जाते हैं, वे जो यीशु को सच्चा प्रभु और बचाने वाला सच्चा मसीह नहीं मानते। अगला सवाल, कौन मसीह विरोधी नहीं है? आप बताओ, आप में से हाथ उठा सकते हैं, कौन मसीह विरोधी नहीं है? आप मसीह विरोधी हो तो फिर हाथ नहीं उठ, हाथ उठाएं फिर। कौन मसीह का विरोध नहीं करता? आप में से हाथ उठा लें। बहुत अच्छी बात है। अब दो बातें हैं जो हमारे अंदर होनी चाहिए अगर हम सचमुच उसका विरोध नहीं करते। कितनों को समझ में आ गया? दो बातें हमारे अंदर होनी चाहिए अगर हम मसीह के विरोधी नहीं हैं। सिर्फ हाथ उठाने से नहीं चलेगा। दो चीजें हैं जो हमारे अंदर, दो दो गुण होंगे जो प्रभु के विरोधी नहीं हैं। पढ़ते हैं फिर मैं आपको बताऊंगा। जहां तक तुम्हारा संबंध है, तुमने जो आरंभ से सुना है उसे अपने में बना रहने दो। जो कुछ तुमने आरंभ से सुना है, यदि वह तुम में बना रहेगा तो तुम भी पुत्र में और पिता में बने रहोगे। तो अब सामने देख के बताएं, कौन मसीह विरोधी नहीं है? वे जो मसीह की सच्चाई में बने रहते हैं। कल हमारी बहुत अच्छी एक मीटिंग हुई। उस मीटिंग के बाद मैं एक किसी के घर में गया और उन घर में हम जब गए तो बात करते करते बहुत अच्छी बातचीत हुई और उसके बाद हमने चार पांच ऐसे लोगों की बात की जो आसपास रहते हैं, उस बहन के घर के आसपास रहते हैं, लेकिन जो आज मसीह में नहीं आते, प्रभु में नहीं आते, सत्संग में नहीं आते, कलीसिया में नहीं आते। ये तो कल की कल ही की बात मैं आपको बता रहा हूं जो हुआ मेरे साथ, जो बातचीत हुई ऐसे लोगों के बारे में जो चर्च में अब नहीं आते हैं। लेकिन कितने सालों से ऐसा हो रहा है कि बहुत से लोग हैं जो मसीह में आए लेकिन फिर वापस चले गए। लेकिन कौन है जो मसीह विरोधी नहीं है, जो मसीह की सच्चाई में बने रहते हैं? प्रभु में आना एक बात है, प्रभु में बने रहना ये दूसरी बात है। प्रभु यीशु मसीह ने ऐसे चार तरह की भूमि बताई थी, कितनों को याद है? प्रभु ने कहा कि एक किसान बीज बोने चला, एक तरह का बीज जो गया वो रास्ते के किनारे गिर गया और चिड़िया आकर के उस चुग के ले गई और कोई भी फर्क नहीं पड़ा। बहुतों के लिए प्रभु का वचन ऐसे होता है, वचन हम सुनते हैं, हमारे अंदर थोड़ा सा भी उसका असर नहीं होता। और उसके बाद दो प्रकार की भूमि प्रभु ने प्रभु यीशु मसीह ने बताई, जिसमें प्रभु ने यही कहा था कि क्या होता है, बहुत जल्दी विश्वास में आ जाते हैं, बहुत जल्दी बपतिस्मा ले लिया, बहुत जल्दी चर्च आने लगे, बहुत जल्दी आ, सारी मीटिंग्स का भाग बनने लगे, सब कुछ होने लगा। लेकिन जैसे ही या जब तो दबाव आया, समाज का दबाव आया, परिवार के लोगों का दबाव आया, तुरंत छोड़ के भाग गए।
तीसरे प्रकार के लोग हैं, संसार की चिंताओं ने घेर लिया और संसार के लोभ ने उनको पकड़ लिया और प्रभु को छोड़ करके वापस चले गए। इसलिए वचन तो मुझे मिला करके मैं बोल रहा हूं, हम सब के लिए सावधान रहने वाली बात है। हम बहुत बार, अब ये केवल सत्संग छोड़ने की बात नहीं है, बहुत से लोग सत्संग में लगातार आकर के सत्संग छोड़ चुके हैं। बहुत से लोगों ने आज तक संगति को नहीं छोड़ा है, सत्संग को नहीं छोड़ा है, चर्च में लगातार आ रहे हैं लेकिन प्रभु से दूर हैं। तो केवल जो छोड़ के चले गए उनके ऊपर नहीं, अपने ऊपर सोचो। मैं मेरे बारे में सोचूंगा कि बहुत बार हम संगति में बने रहते हैं परंतु प्रभु के साथ हमारा कनेक्शन नहीं होता है। वचन हमारे यहां पे गिरता है, तुरंत दरवाजे से ही शैतान चोरी करके ले जाता है, क्योंकि ग्रहण ही नहीं कर पाया हमारा दिल। इतना संसार की बातों से भरा हुआ है, इतना संसार की चिंताओं से या तो भरा हुआ है, या इतना अपने पाप में डूबा हुआ है, वचन सुनने का कोई प्रभाव मेरे ऊपर नहीं पड़ा। और कुछ लोग बहुत जल्दी सब कुछ सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन जब संसार जब दबाव आता है, परिवार के लोगों का दबाव आता है। कल एक ऐसे भाई के घर से बात हुई है, एक ऐसे भाई से जो अपने छोटे भाई से दबाव में आकर के तीन महीने से चर्च नहीं आ रहा, वेल दो महीने से चर्च नहीं आ रहा। दबाव में आ जाते हैं, अपने परिवार के लोगों का दबाव भी हमारे ऊपर। प्रभु यीशु ने क्या कहा? एक मनुष्य का दुश्मन उसके अपने घर के लोग होंगे। प्रभु यीशु मसीह ने ऐसे कहा है। कभी कभी हमारे अपने घर के लोग हमारे दुश्मन बन जाते हैं जो हमें प्रभु में आगे बढ़ने से रोकते हैं। इसलिए ये बहुत ये ये बहुत कोई नॉर्मल सी बात नहीं है जो हम पढ़ रहे हैं, वे जो मसीह की सच्चाई में बने रहते हैं। ठीक है जी, हम तो बने हुए हैं, हम मसीह विरोधी नहीं हैं, लेकिन कितना वचन तुम्हारे अंदर जाके तुमको बदल रहा है, कितना तुम समर्पण कर चुके हो, सुने हुए वचन को कितना लागू करते हैं, कितना प्रभु की आज्ञाओं को हम मानते हैं, कितना दूसरों को हम क्षमा करते हैं, कितना दूसरों के साथ हम धीरज रखते हैं, अपने गुप्त जीवन में कितने हम पवित्र पाए जाते हैं, हमारा प्रार्थना करने का जीवन कैसा है, बाइबल पढ़े हुए कितने दिन हो गए, प्रभु के संगति में प्रभु के आराधना करने के समय हमें आनंद आता है कि नहीं आता है, या ऐसा लगता है कि हम पत्थर बन चुके हैं, कुछ भी हो जाए मुझे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। प्रभु में संगत, मैं सुबह बोल रहा था, प्रभु की संगति में बने रहना बोरिंग जीवन नहीं है कि ठीक है वचन में लिखा है बने रहो प्रभु में तो मैं बना रहूंगा प्रभु में, चर्च में जाता रहूंगा, क्या कर सकते हैं आप, तो बने रहना पड़ेगा।
प्रभु में बने रहने का जीवन बोरिंग जीवन नहीं है। प्रभु में बने रहने का जीवन एक एक्साइटिंग जीवन है। प्रभु में बने रहने का जीवन, परमेश्वर की पवित्र आत्मा हमारे अंदर काम करता रहता है। प्रभु में बने रहने का जीवन मतलब प्रभु के पवित्र आत्मा हमारे हमारे द्वारा बहुत से अद्भुत काम करता है। मैं सुन करके आया अभी कुछ दिनों के पहले कि मसीही जीवन क्या है, परमेश्वर के साथ चलना, परमेश्वर के साथ बातें करना, यह है मसीह में बने रहना। आप सोचते हैं मसीह में बने रहना, ठीक है चर्च आता रहूंगा मैं, कभी कभी प्रार्थना भी कर लूंगा, मसीह में बना हुआ हूं। लेकिन मसीह में बने रहना, Christian life is walking with God, talking with God. मसीही जीवन क्या है? परमेश्वर के साथ चलना, प्रतिदिन परमेश्वर के साथ चलना। मुझे पता है कि मैं खुदा के साथ चल रहा हूं, खुदा मेरे साथ चल रहा है। मसीही जीवन में बने रहना, प्रभु में बने रहना मतलब प्रभु की आवाज को सुन पाना। मसीही जीवन मतलब परमेश्वर के साथ इस प्रकार बातें करना, आपके दिल में सौ नहीं दो सौ परसेंट विश्वास है आपको कि जब आप प्रार्थना कर रहे हो स्वर्ग में कोई आपकी बातों को सुन रहा है। मसीह में बने रहने का मतलब है कि जब आप प्रार्थना कर रहे हो परमेश्वर से तो आप केवल प्रार्थना करके हताश नहीं है, आप आशा के साथ आगे बढ़ते हैं क्योंकि प्रभु कुछ करने वाला है। क्योंकि हमारा हम हम बुतों और हम पत्थरों की पूजा थोड़ी कर रहे हैं, हम जीवित परमेश्वर के सामने हम जाते हैं। हमारा परमेश्वर प्रार्थना सुनने वाला और प्रार्थना का उत्तर देके जीवन में अद्भुत काम करने वाला परमेश्वर है। क्या परमेश्वर के साथ इस प्रकार का जीवित रिलेशनशिप, एक लिविंग रिलेशनशिप, एक जीवित संबंध है आपका परमेश्वर के साथ? यह है मसीह में बने रहना। प्रभु हम पर दया करे कि हम मसीह में बने रहें उस प्रकार से कि हमारे जीवन में मसीह का काम दिखाई दे, हमारे चरित्र में खुदा का मसीह का काम दिखाई दे, हमारी सेवा में प्रभु का काम दिखाई दे, हमारे हर रोज के उठने बैठने में हम प्रभु, हम ऐसे लोग हों जो इस संसार में रहते हैं लेकिन स्वर्ग में रहने वाले परमेश्वर के साथ हम जुड़े हुए हैं और खुदा हमें इस्तेमाल कर रहा है अपने आसपास का वातावरण बदलने में। मसीही जीवन मतलब प्रभु की शक्ति को महसूस करने वाला जीवन। मसीही जीवन मतलब परमेश्वर की शक्ति को अपनी आंखों से देखने वाला जीवन। मसीही जीवन मतलब परमेश्वर के चमत्कारों को अपनी आंखों के सामने हो रहा है वैसा वाला जीवन। आपको अनुभव होना चाहिए कि परमेश्वर आपके सामने काम कर रहा है, प्रभु आपके साथ मिलकर के काम कर रहा है। हमारा परमेश्वर जो है वो जीवित परमेश्वर है। कितने लोग विश्वास करते हैं? इस हफ्ते मेरे साथ एक चमत्कार हुआ, मैं बताना चाहता हूं।
आप जानते कि हमने स्कूल खोला है बच्चों के लिए, और हमारे बच्चे जो हैं वो थर्सडे फ्राइडे की बात है, और मैंने अपने एक स्टाफ से कहा कि सारे बच्चों की तस्वीर खींचो, मतलब क्लास वाइज चार क्लासेस हैं, अस्सी बच्चे हैं स्कूल में, और nursery, L K G, U K G, first standard, ऐसे चार क्लास हैं। मैंने स्टाफ से बोला कि आप उनकी तस्वीर खींचें। जब वो तस्वीर खींच के मेरे पास लेके आए तो एक्चुअली हमारे बच्चों के पास अभी यूनिफॉर्म नहीं है, तो वो अपने घर के कपड़े पहन के आते हैं। जब तस्वीर मैंने देखी तो मैंने मेरे मन में आया, प्रभु ऑफ कोर्स बच्चे बहुत प्यारे हैं और हम बहुत बहुत प्यार करते हैं उन बच्चों से, और उन बच्चों को बढ़ते हुए हम देख रहे हैं। रोज़ प्रार्थना करना शुरू कर दिया है, रोज़ मुस्कुराते हुए स्कूल में। पहले रोते थे, बहुत रोते थे, बहुत ज़्यादा रोते थे। अभी कल भी बोला कि हमें स्कूल में टिश्यू पेपर ज़्यादा चाहिए नाक पोंछने के लिए, बच्चे बहुत रोते हैं। तो एनीवे anyway, फिर भी आ, उनका तस्वीर देखा तो मेरे मन में आया, प्रभु हमारे बच्चे आ, स्कूल की वर, वर्दी पहन के कब आएंगे स्कूल में, क्योंकि हमारे पास धन नहीं था, पैसा नहीं था खरीदने के लिए बच्चों को वर्दी, स्कूल की यूनिफॉर्म खरीद के देने के लिए। सुबह ग्यारह बजे की बात है, मेरे मन में आया, प्रभु तस्वीर तो अच्छी है बट यूनिफॉर्म में होने चाहिए थे, प्रभु कब वो दिन आएगा। हमने माता पिता, हमारे पास पैसा नहीं है, हमने बच्चों माता पिता को दो महीने पहले बोल दिया था कि हम जुलाई महीने में बच्चों को यूनिफॉर्म देंगे। जुलाई महीना मतलब बस दो महीने और बाकी हैं। अब तक कोई पैसे का प्रबंध नहीं था, प्रार्थना भी नहीं की थी, सिर्फ मन में सो, सो, सोचा था कि प्रभु ये बच्चे यूनिफॉर्म में कब आएंगे। खैर दो बजे सब चले गए, बच्चे टीचर सब चले गए, मैं वहीं बैठ के अपना संडे का देख रहा था क्या है क्या नहीं, और चार बजे लाइट चली गई। जब चार बजे लाइट गई तो हमारे यहाँ पे भी पावर बैकअप नहीं है, तो मतलब अंधेरा और गर्मी। तो मैं निकल के बाहर आया और स्कूल के चारों तरफ घूम घूम के मैंने प्रार्थना करना शुरू किया। चार बजे का समय है जब मैंने घूम घूम के प्रार्थना करना शुरू किया और बस प्रभु से मैं बातें कर रहा था। हमारा परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। चार बज के चालीस मिनट पे मेरे फोन पे एक मैसेज आया एक ऐसे व्यक्ति से जिससे मुझे उस मैसेज की उम्मीद नहीं थी। उस भाई ने क्या मैसेज किया है? उस भाई ने कहा कि किसी ने आपके स्कूल के बच्चों के लिए चौरासी हजार रुपए स्कूल की वर्दियों के लिए दिए हैं। हमारे प्रभु के लिए जोरदार तालियां बजाइए। एक लाख रुपए की यूनिफॉर्म लगेंगी, चौरासी हजार प्रभु ने ऐसे दे दिए। क्यों? हमारा परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। मेरे भाइयों बहनों, प्रभु में बने रहना मतलब बोरिंग जीवन नहीं है। प्रभु में बने रहना मतलब कभी कभी प्रार्थना कर लेना, बाइबल संडे को उठा के थोड़ा सा झाड़ झाड़ के उसको संडे को चर्च आ जाना और फिर अपनी मन मर्जी करते रहना, ये ये प्रभु में बने रहना नहीं है। प्रभु में बने रहना मतलब प्रभु में जुड़े रहना। क्या बोला मैंने? प्रभु में बने रहना मतलब प्रभु से जुड़ के रहना। और अगर प्रभु ने क्या क्या बोला, अगर तुम मेरे साथ जुड़े रहोगे तो तुम फल लाओगे।
इसका मतलब अगर हम प्रभु में बने रहेंगे मतलब हम प्रभु में बढ़ते रहेंगे। मेरे पीछे बोलो, यदि मैं, सब विश्वास करके बोलेंगे, यदि मैं प्रभु में बना रहूंगा तो मैं प्रभु में बढ़ता रहूंगा। बोलो, यदि मैं प्रभु में बना रहूंगा तो मैं प्रभु में बढ़ता रहूंगा। और सुनो, बढ़ने का मतलब क्या है? फल लेकर के आना। बढ़ना मतलब जीवित रिलेशन, ये हम लिविंग है, हम हम मरे नहीं हैं, हम हम प्रभु में हैं, प्रभु हम में है, हम उससे जुड़े हुए हैं, तो हम बढ़ रहे हैं। बहुत लोग जिंदगी में बढ़ना चाहते हैं तो आपको क्या चाहिए? यीशु मसीह के साथ जुड़ के रहना जरूरी है। हम बढ़ेंगे जिंदगी में। तो मसीह में जो मसीह में बना रहता है वही मसीह विरोधी नहीं है। और दूसरा, हम खत्म करते हैं, जो मसीह की संगति में बने, जो मसीह के लोगों की संगति में लगे रहते हैं। कौन मसीह विरोधी नहीं है? दूसरा पॉइंट सब बोले क्या है? जो मसीह के लोगों की संगति में लगे रहते हैं। इसलिए मेरे भाइयों बहनों, मैं यहां पे खत्म करना चाहता हूं। बस कुछ प्रैक्टिकल पॉइंट्स मैं आपको बताना चाहता हूं और फिर हम खत्म करेंगे। <clears throat> ऐसा नहीं हो सकता कि आप मसीह पर विश्वास करते हैं परंतु आप चर्च नहीं आते। ऐसा कतई संभव नहीं है कि आप बोलो मैं विश्वास करता हूं पर मैं चर्च में नहीं आऊंगा। ऐसा नहीं हो सकता है। अगर आप विश्वास करते हो तो मसीह के लोगों की संगति में लगातार आना आपके लिए बहुत जरूरी है। कुछ प्रैक्टिकल पॉइंट्स मैंने यहां पे लिखे हैं। सबसे पहली बात जो हमें हमारी आत्मा की खुराक है वो क्या है? हमारी आत्मा के लिए भोजन क्या है? परमेश्वर का वचन है। प्रतिदिन निरंतर समहाउ उसका वचन या तो हमें पढ़ना है या हमें सुनना है। परमेश्वर का वचन हमारी आत्मा को खिलाना बहुत बहुत जरूरी है। परमेश्वर के गीतों के द्वारा परमेश्वर के आराधना के माहौल में बने रहना भी हमारे लिए जरूरी है। आप अपने फोन में प्रभु के गानों को भर लीजिए और अपने घर में अपने चलते फिरते प्रभु के गानों को आप सुन सकते हैं। लगातार प्रार्थना करना आपके लिए जरूरी है। परमेश्वर के साथ बातें करें। बहुत बार आपको महसूस नहीं होगा प्रभु आपके साथ बैठा है, प्रभु आपको सुन रहा है। हमेशा ये माहौल आपको नहीं मिलेगा, परंतु आपको विश्वास करना है मैं जैसी भी प्रार्थना कर रहा हूं परमेश्वर मेरी प्रार्थना को सुन रहा है। इसलिए परमेश्वर के साथ निरंतर बातें करते रहें, कलीसिया में लगातार आएं, सत्संग में लगातार आएं और दूसरी बात, समय पर आएं। अगर हम सत्संग में आते हैं तब जब प्रभु का भी यहां से निकलने का समय है तो फिर क्या फायदा। कहने का मतलब जब सत्संग प्रभु का प्रभु का प्रभु का सिंहासन कहां लगता है? जहां उसके नाम की आराधना होती है। जब सब लोग मिलकर प्रभु की आराधना करते हैं वहां प्रभु का डेरा लगता है, वहां प्रभु का सिंहासन लगता है। इसलिए बहुत बार हम चर्च में सात बजे आ रहे होते हैं, साढ़े छह बजे आ रहे होते हैं। मेरा सवाल है क्यों क्यों प्रभु के घर में हम समय पे नहीं आ सकते? हर जगह पे हम समय पे पहुंचते हैं।
यदि हमारी ट्रेन हो या फ्लाइट हो, या यदि हमारी पासपोर्ट बनवाना हो या बैंक में ही कोई काम हो, अभी वोट डालने जाएंगे कमिंग, बाय the way सब लोगों को वोट डाल, जितनों का आधार कार्ड है आने वाला संडे में आपको अपनी वोट डालनी, चर्च छोड़ के मत जाना बाय the way, सुबह डाल देना। लेकिन हम हर चीज के लिए समय पर जाना जाना जानते हैं। जब नोटबंदी हुई थी तो इतनी सुबह जो कभी जिंदगी में इंसान नहीं उठा वो भी उठा होगा लाइन में लगने के लिए। लेकिन प्रभु के घर में आने, हमारा चर्च तो सुबह भी नहीं होता जो नींद आपकी खराब होती है। प्रभु के घर में आए तो पहली बात लगातार आए, दूसरा समय से आए। एक दूसरे को बोलो भैया और बहन, एक दूसरे को बोलो लगातार आओ और समय से आओ, लगातार आओ और समय से आओ। कौन सा खत्म होने का समय या शुरू होने का समय, उसमें भी एक पकड़े जा सकते हैं। कौन से समय में आना है? शुरू होने के समय में। कौन सा चाय पानी शुरू होने के समय में, आराधना शुरू होने के समय में। किसी ना किसी होम ग्रुप का हिस्सा बन जाएं। बहुत सारी बाइबल स्टडी चलती हैं, संगति, छोटी मसीही संगति चलती है, पहाड़ी में, रजोकरी में, आउटर नाथुपुर, इनर नाथुपुर, बहुत सारी नेपाली ग्रुप है, बहुत सारे ग्रुप हैं, उसमें किसी में भी आप जुड़ सकते हैं। देखो ना तो सारी बाइबल स्टडी उत्तम है, पहली बात तो ना तो चर्च आपका उत्तम है, परमेश्वर उत्तम है, उसकी कलीसिया उत्तम नहीं है। उत्तम तो प्रभु अपनी कलीसिया को बना रहा है, पर अभी उत्तम नहीं है, सर्वश्रेष्ठ नहीं है, गलतियों से अलग नहीं है। हम गलतियां करते हैं, कलीसिया में दुख पहुंचाने वाले काम होते हैं। कलीसिया उत्तम नहीं है, ना कलीसिया के अगुवे उत्तम है, ना कोई बाइबल स्टडी उत्तम है, ना कोई बाइबल स्टडी का लीडर उत्तम है, कोई भी सर्वश्रेष्ठ नहीं है। कहीं पर भी हम परफेक्शन या सिद्धता को नहीं पा सकते, परंतु परमेश्वर को खोजते खोजते, मैं सुबह अभी शाम को प्रार्थना कर रहा था, मेरे मन में यही प्रार्थना करें, प्रभु तू टूटी हुई चीजों का परमेश्वर है, तू टूटे हुए दिलों का परमेश्वर है, तू टूटी हुई कलीसियाओं का परमेश्वर है। परमेश्वर ने हमें छोड़ा नहीं है, बोलो प्रभु ने हमें छोड़ा नहीं है। इसलिए आप ये मत ढूंढो कि जो बेस्ट बाइबल स्टडी मुझे वहीं जाना है, कहीं ना कहीं जाओ, जहां खुदा का वचन सिखाया जाता है वहां जाएं, संगति में रहें। और आगे के दो पॉइंट यही है कि जब आपके जीवन में कोई संकट, परेशानी या दुख आता है, अकेले मत सहो, अकेले दुख मत उठाओ, किसी को बताओ, मुझे फोन करो, कलीसिया के अगुवों को फोन करो, किसी ना किसी को फोन करो, उनको अपने घर में बुला लो।
मसीही जीवन का मतलब हमने सुना प्रेम करना। प्रेम करने का अर्थ क्या है? दूसरों के बोझ को उठाना। प्रेम करने का मतलब क्या है? दूसरों के बोझ को उठा लेना, ये प्रेम है। इसलिए आप अगर दुख में हैं, कोई ना कोई डिफिकल्ट टाइप की जिंदगी में समय चल रहा है, तो अकेले ही मत तुम परेशान हो जाओ, दूसरों को बताओ, कलीसिया के लोगों को बताओ। और अंत में यही है, अगर कोई और दुख संकट में है और आप ठीक चल रहा है जिंदगी में, दूसरों के दुखों को भी उठाओ। जब कोई और परेशानी में है तो आप उनके दुखों को उठा सकते हैं, उनके लिए प्रार्थना करें, उनके घर में जाएं, उनके लिए पैसा भी खर्च करना पड़े तो तैयार रहें, उनके लिए समय देना पड़े तो तैयार रहें। इसलिए मेरे भाइयों बहनों, मसीह विरोधी कोई देश का राष्ट्रपति नहीं है। अगर हो मैं नहीं जानता और ना मुझे इसमें रुचि है पता लगाने में और यूट्यूब पे वीडियो, वीडियो डालने में, अच्छा ये आदमी भी मसीह विरोधी है, इसमें मुझे कोई रुचि नहीं है। और ना ही यूहन्ना इस बात की रुचि रखता है कि कौन मसीह विरोधी है, पर वो ये कहता है बहुत सारे छोटे छोटे मसीह विरोधी दुनिया में खड़े हो गए हैं। कौन है मसीह विरोधी? वो जो प्रभु की संगति में आकर के छोड़ देता है वो मसीह विरोधी है। और दूसरा जो यीशु मसीह को गुरु या बाबा मानता है लेकिन जगत का उद्धार करता नहीं मानता, वो मसीह विरोधी है। और कौन मसीह विरोधी नहीं है? जो प्रभु की सच्चाई में बने रहते हैं। और मैंने क्या कहा? जो प्रभु की सच्चाई में बना रहता है वो प्रभु के कामों में बढ़ता रहता है। और अंत में क्या देखा? वे जो मसीह के लोगों की संगति में लगे रहते हैं। इसलिए मेरे भाइयों बहनों, आज एक चीज अगर आपको ये याद रखनी है यहां से जाते वक्त, वो एक चीज ये होगी, कभी चर्च नहीं छोड़ना। क्या है? कभी भी सत्संग और संगति को नहीं छोड़ना। इस बात को ध्यान रखें। और मैं विश्वास करता हूं जो आज हमने वचन से सीखा, जो यूहन्ना ने हमें सिखाया, उससे आप सब लोगों को आशीष मिली है।